Hi everyone, welcome to UG entrance examination by Adda247। और आज के इस वीडियो सेशन में हम बात करने वाले हैं सबसे ज़्यादा डिमांडिंग टॉपिक के बारे में, दैट इज CUET 2025 का सिलेबस और Exam Pattern क्या होगा। काफ़ी सारे बच्चे इस चीज़ को लेकर के काफ़ी कंफ्यूज थे, तो हमारे पास मेल्स और मैसेजेस आ रहे थे कि मैम क्या सेम पैटर्न होने वाला है पिछले साल का या इस साल को चेंजेस देखने के लिए मिल सकते हैं। सो माय डियर स्टूडेंट, ये सारी चीज़ें आप लोगों को इस वीडियो में क्लैरिफाई कर दी जाएंगी। लेकिन आप सभी लोगों को मैं बता दूं, जो बच्चे CUET 2025 की तैयारी कर रहे हैं, ट्वेल्थ अपीयर कर रहे हैं, उनके लिए तो ये वीडियो इंपॉर्टेंट है ही है। साथ ही साथ में उन बच्चों के लिए भी ये वीडियो इंपॉर्टेंट है जिन्होंने CUET 2024 में एग्जाम दिया बट उन्होंने इस साल ड्रॉप लिया हुआ है और 2025 के लिए प्रिपेयर करेंगे। क्योंकि देखो, अगर आपने ड्रॉप लिया है तो उसका कोई ना कोई रीज़न होगा। हो सकता है कि आपके मार्क्स उतने अच्छे ना आए हो, या हो सकता है कि आप लास्ट मोमेंट पे प्रेपरेशन करने के लिए बैठे हो, या हो सकता है कि आपकी जो प्रेपरेशन है वो उतनी अच्छी नहीं हो पाई थी। तो आप सभी के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हर एक बच्चे तक इसे पहुंचाएं ताकि वो अर्ली प्रेपरेशन स्टार्ट कर पाए और ये समझ पाए कि CUET का Exam Pattern और सिलेबस क्या होगा और उसे कैसे आप इनिशियली कवर कर सकते हो और उसको एंड तक आप कैसे एकदम फाइन ट्यून करके अच्छा स्कोर कर सकते हो और अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी में जाने का सपना पूरा कर सकते हो। So let's start with CUET। सबसे पहले हम बात करते हैं कि CUET क्या है। CUET is also known as common university entrance test. ये दो लेवल पर होता है, यूजी और पीजी। कोई भी बच्चा अगर ट्वेल्थ कंप्लीट कर चुका है अपना, तो वो ऑब्वियसली ग्रेजुएशन के लिए जाना चाहेगा, तो वो cuet ug का एग्जाम दे सकता है। और किसी बच्चे ने अगर अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हुआ है और वो पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहता है, तो वो CUET PG में भी पार्टिसिपेट कर सकता है, राइट। इन दोनों की ही कंडक्टिंग अथॉरिटी है NTA, which is also known as National Testing Agency, right. अच्छा, एग्जाम की फ्रीक्वेंसी के बारे में बात करें हम तो वो पूरे साल में एक बार ही होता है। आपका CUET का जो मोड ऑफ एग्जामिनेशन होता है वो ऑनलाइन अभी तक होता था 2023 तक। 2024 के यूजी एग्जाम में देयर वाज अ चेंज, आपका पेपर ऑफलाइन भी कंडक्ट करवाया गया, that means which is paper और पेन मोड पे कंडक्ट करवाया गया। अब द रीजन इज, बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जो कि टेक्निकल ग्लिच फेस कर रहे थे, या बहुत सारे ऐसे भी बच्चे थे जो गांव वाले थे और उन्हें कंप्यूटर का यूज़ प्रॉपरली नहीं आता था, तो पेपर में डिफिकल्टीज फेस करी गई। यही वजह थी कि पेपर को ऑफलाइन मोड पर कंडक्ट करवाया गया। ऑफलाइन मोड से बच्चों को फिजिबिलिटी ही प्रोवाइड करने की कोशिश करी गई है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सारे पेपर आपके ऑनलाइन ही हो। मैक्सिमम सब्जेक्ट्स जिनके लिए एप्लीकेशंस आए उनके पेपर ऑफलाइन करवाए गए और कुछ जिनके लिए कम मिनिमम एप्लीकेशंस थे उनके पेपर ऑनलाइन भी करवाए गए हैं, या कुछ स्पेसिफिक सिटीज़ ऐसी भी थी जहां पर पेपर्स सिर्फ ऑनलाइन ही कंडक्ट करवाए गए थे। सो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पेपर ऑफलाइन और ऑनलाइन के कॉम्बिनेशन में होगा, that means it will be on hybrid mode. फिर बात करते हैं हम कि कौन कौन सी लैंग्वेजेस में आप अपना एग्जाम दे सकते हो। So you have 13 languages, English, Hindi, Bengali, Assamese, Odia, Punjabi, Marathi, Gujarati, Malayalam, Tamil, Telugu, Kannada और उर्दू। इन सारी लैंग्वेजेस में आप अपना एग्जाम दे सकते हो। अच्छा, अगर हम कुछ लास्ट ईयर्स की बात करें तो 171 सिटीज़ आपकी भारत में और भारत के बाहर भी कुछ सिटीज़ ऐसी हैं आपकी जहां पर CUET का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। लेकिन इन सिटीज़ को धीरे-धीरे बढ़ाया जा रहा है क्योंकि बच्चे ज़्यादा हैं और कई बार ऐसा देखा गया है कि बच्चे टाइम पर नहीं पहुंच पाते हैं या फिर ट्रैफिक जैम की वजह से वो नहीं पेपर दे पाए, तो उनका ईयर वेस्ट हुआ। तो वो ईयर वेस्ट ना हो और बच्चों को आसानी से अपनी नियर बाय सिटीज़ में अपना एग्ज़ाम देने का मौका मिल जाए, इसलिए ये सिटीज़ को बढ़ाया गया है। कुछ बाहर की सिटीज़ इसलिए रखी गई हैं, इसके पीछे एक रीज़न था क्योंकि कुछ फॉरेन स्टूडेंट्स भी आते हैं यहाँ पर पढ़ने के लिए जिनको एनटीए वेलकम करता है और अपॉर्चुनिटी देता है कि वो हमारे यहाँ यूनिवर्सिटीज़ में आकर के पढ़ सकते हैं। अब बात करते हैं हम कॉलेजेस के बारे में। तो कॉलेजेस में आपकी, आप यूनिवर्सिटीज़ समझिए, यूनिवर्सिटीज़ बहुत सारी पार्टिसिपेट कर रही हैं आपके CUET exam में। आपकी सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ इसका हिस्सा है, स्टेट यूनिवर्सिटीज़ इसका हिस्सा है, फिर इसके बाद आपकी deemed universities, deemed to be universities और आपकी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी इसका हिस्सा है। तो बच्चों के पास अपॉर्चुनिटी है कि वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ में पार्टिसिपेट कर सकते हैं फॉर मैक्सिमम कोर्सेज, ताकि हर एक बच्चा अपना पेपर बेहतर तरीके से दे पाए, एक सिंगल प्लेटफॉर्म पर आकर के दे पाए और मल्टीपल यूनिवर्सिटीज़ के लिए एलिजिबल हो, अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में उसे जाकर के धक्के ना खाने पड़े। अच्छा, ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो पिछले साल तक ये samarth dot A C dot in हुआ करती थी, लेकिन अभी पिछले साल 2024 में इसको चेंज कर दिया गया। Now it is exams dot N T A dot A C dot in. इस साइट पर जाकर के आप अपनी मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। जैसे ही आप इस साइट को विजिट करोगे आपका एक प्रीफेस ओपन होगा जहां पर आपके होम पेज होंगे, इन्फॉर्मेशन बुलेटिन होगा, क्वेश्चन आवर्स आपको मिल जाएंगे, जो छोटे-छोटे क्वेश्चंस आपको आते हैं वो पता चल जाएंगे कि क्या क्वेश्चन है आपका, उसका क्या आंसर हो सकता है, एफ ए क्यूज, और साथ ही में आपको यूनिवर्सिटी सेक्शन भी मिल जाएगा जिनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और सब्जेक्ट मैपिंग भी आपको दी गई होगी। सब्जेक्ट मैपिंग क्या है इसके बारे में अभी हम बात कर लेंगे, लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं CUET 2025 का एग्जाम आखिर कब होगा। तो जनरली CUET का एग्जाम आपका 15 मई से 31 मई के बीच में होता है यूजी का। तो ये हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि आपका CUET 2025 का एग्जाम भी मिड मई में ही आपको देखने के लिए मिलेगा, वो 15 मई से 31 मई के बीच में हो सकता है, राइट। सो आप तैयार रहिएगा और इस चीज़ का वेट मत करिएगा, जब एग्जाम डेट आएगी तब मैं अपनी प्रिपरेशन करूंगा। बेहतर यही रहेगा कि आप अपनी प्रिपरेशन जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कर लें। पीजी की अगर मैं बात करूं तो मार्च में पिछले साल ये पेपर हो गया था और इस बार भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नियर अराउंड मार्च अप्रैल में ही ये पेपर हो जाएगा। Now let's talk of this which is really very important, that is CUET का Exam Pattern. देखो CUET में आपके पास टोटल 13 लैंग्वेजेस होती हैं और लैंग्वेजेस में आपके पास सेक्शन दो होते हैं, फर्स्ट ए और फर्स्ट बी।
आपके पास ऑब्वियसली जो लैंग्वेजेस हैं वो थर्टीन डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं जिसमें आप बच्चा पेपर दे सकता है, और फिर लैंग्वेजेस बीस लैंग्वेजेस एक्स्ट्रा भी हैं जो कि बच्चा चूज कर सकता है अगर उसको कोई फॉरेन लैंग्वेज सीखनी है तो, जैसे चाइनीज़ हो गया, जापानीज़ हो गया, एटसेट्रा, राइट। लैंग्वेजेस का पेपर अगर बच्चे को देना है तो उसके पास टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आते हैं वो फिफ्टी आते हैं, जिसमें से उसको चालीस क्वेश्चन करने होते हैं। इसके लिए आपको पैंतालीस मिनट दिए जाते हैं और हर एक लैंग्वेज पेपर के लिए आपको पैंतालीस मिनट ही अलॉट किया जाएगा, जिसमें आपको फोर्टी क्वेश्चंस करने पड़ेंगे और आपका पेपर दो सौ नंबर का होगा। सेक्शन टू की बात करें जो कि डोमेन स्पेसिफिक होता है, डोमेन में आपके पास ट्वेंटी नाइन डोमेन्स हैं, जिसमें से twenty three domain specific subjects में आपको पचास में से चालीस क्वेश्चंस करने, आपको पैंतालीस मिनट दिए जाएंगे। और कुछ छह सब्जेक्ट्स ऐसे हैं आपके जिसके लिए आपको पचास में से चालीस ही क्वेश्चंस करने होंगे, लेकिन टाइम ज़्यादा अलॉट किया गया है। वो सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन ज़्यादा है, जैसे अकाउंटेंसी हो गया, बुक कीपिंग हो गया, केमिस्ट्री हो गया, कंप्यूटर साइंस हो गया, इंफॉर्मेशन प्रैक्टिसेस हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, बिजनेस इकोनॉमिक्स हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, अप्लाइड मैथमेटिक्स हो गया और फिजिक्स हो गया। तो इनमें इन छह सब्जेक्ट्स में बच्चों को साठ मिनट दिए जाते हैं, बल्कि रेस्ट ऑफ द सब्जेक्ट्स में बच्चों को पैंतालीस मिनट ही मिलते हैं पूरा पेपर करने के लिए। सेक्शन थ्री की बात करें तो जनरल टेस्ट आता है। सेक्शन थ्री बच्चे पूछते हैं क्या कंपलसरी है, तो मैं कहना चाहूंगी नहीं, सेक्शन थ्री कंपलसरी नहीं है, लेकिन कई सारी यूनिवर्सिटीज इसे कंपलसरी कर भी देती हैं। तो बेहतर यही रहता है कि अगर आप सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अपने चूज कर रहे हैं तो उसमें जनरल टेस्ट को रखें। जनरल टेस्ट में आपका current affairs, static GK, quantitative aptitude और रीजनिंग आता है। इसमें आपको साठ क्वेश्चन दिए जाते हैं, पचास क्वेश्चन करने होते हैं और आपको साठ मिनट का टाइम दिया जाता है। हर क्वेश्चन के लिए पाँच नंबर अलॉट किया जाता है। तो अगर पचास क्वेश्चन आप कर रहे हो तो ढाई सौ नंबर का पेपर होगा और चालीस क्वेश्चन अगर आप कर रहे हो तो दो सौ नंबर का आपका पेपर रहेगा। अब बात हम कर लेते हैं सब्जेक्ट मैपिंग के बारे में, जो कि बहुत ज़रूरी है। सब्जेक्ट मैपिंग का क्राइटेरिया है, ये डिपेंड करती है कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी के लिए जा रहे हो, इसके अलावा आप कौन से कोर्स के लिए जा रहे हो, राइट right? क्योंकि हर यूनिवर्सिटी हर कोर्स के लिए अपनी अलग सब्जेक्ट क्राइटेरियाज मांगती है। तो आपको जब भी भी चेक करना हो कि मैं कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ूं, तो आप पहले यूनिवर्सिटी विजिट करिए, फिर कोर्स विजिट करिए और फिर देखिए कि उसके लिए कौन-कौन से सब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट है और फिर आप उन सब्जेक्ट्स को प्रिपेयर करना शुरू करिए। और आपकी कोशिश यही रहनी चाहिए कि आप इसको जितना जल्दी शुरू कर दें उतना ही बेहतर है, क्योंकि आप बिलीव नहीं करोगे, लैंग्वेज और जनरल टेस्ट अपने आप में एक बहुत बड़ा पहाड़ है जिसको चढ़ना एक महीने का खेल नहीं है, आपको टाइम देना पड़ेगा। तो जितना स्टार्टिंग से आप पढ़ेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। आपको मैं यहाँ पर दिखाना भी ऑब्वियसली चाहूँगी कि अगर आपको चेक करना है CUET का कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, तो अभी आप CUET 2024 का रेफरेंस ले सकते हो। CUET 2025 का कंप्लीट डिटेल अभी नहीं आया है, लेकिन हम एक्सपेक्ट करके चलते हैं कि नवंबर दिसंबर तक ये आ जाता है, अगर प्रायर बेसिस पे आता है तो, नहीं तो जनवरी फरवरी लास्ट तो आपको मिल ही जाता है हर हाल में, राइट। तो सपोज अगर कोई भी बच्चा है और वो बच्चा चाहता है कि उसे पता चल जाए कि कौन से सब्जेक्ट्स के लिए पढ़ना पड़ेगा हमें, कौन सी यूनिवर्सिटी में हमें कौन सा कोर्स मिल सकता है। तो उसे करना सिर्फ ये है कि वो सर्च कर सकता है CUET ug 2024, राइट। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, आपको देखो, ये देखो साइट मैंने बताई थी exams dot N T A dot A C dot in, आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको इस तरह का प्रीफेस मिल जाएगा, राइट। और जब आपको इस तरह का प्रीफेस मिलेगा, आपको कुछ नहीं करना, आपको यूनिवर्सिटी पे जाना है। जब ये अपडेट होगा तो 2025 का दिखाने लगेगा। सपोज अगर आपको AMU के लिए जाना है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लिए, और आपको बीवॉक कोर्स के लिए जाना है, तो आपको लैंग्वेज और जनरल टेस्ट देना पड़ेगा। मैंने क्या बोला, लैंग्वेज और जनरल टेस्ट यहाँ पर देना पड़ेगा। ज़रूरी नहीं है कि आपको हर एक के लिए जनरल टेस्ट देना पड़े। बच्चों को बहुत डर लगता है, जनरल टेस्ट अपने आप में ही बहुत बड़ा है, राइट। तो अगर आपको जनरल टेस्ट लेना है तो आप देख लो कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी के लिए जा रहे हो और कौन से कोर्स के लिए जा रहे हो। हर हर कोर्स के लिए कंपलसरी नहीं होता, राइट। और प्लस आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी दिया गया है कि आपके ट्वेल्थ के हिसाब से कितना मार्क्स रहना चाहिए या क्या आपके पास सब्जेक्ट्स होने चाहिए। तो ऐसे आप हर एक यूनिवर्सिटी के लिए चेक कर सकते हो। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मैक्सिमम कोर्सेज के लिए आप देखोगे तो जनरल टेस्ट कंपलसरी है, लेकिन बीएससी में देखो अगर कम्युनिटी साइंस के लिए आप जाना चाह रहे हो तो लैंग्वेज, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो या फिर मैथमेटिक्स से आप जा सकते हो, राइट। सो ये आपको हेल्प करेगा टू अंडरस्टैंड कि आपको क्या पढ़ना है, फिर ही तो आप अपनी प्रिपरेशन अर्ली स्टार्ट कर पाओगे। और अगर आप अपनी प्रिपरेशन अर्ली स्टार्ट करना चाहते हो अभी 16 सितंबर से, तो Adda247 आपको अपॉर्चुनिटी दे रहा है उड़ान 2.0 बैच की, जो कि आपको अर्ली प्रिपेयर करवाता है और आपको 10 जगह भागने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपको नोट्स चाहिए हैं, आपको टीचर्स चाहिए हैं, आपको मॉक टेस्ट चाहिए हैं, आपको बुक्स चाहिए हैं, वो सब कुछ यहीं पर है। आपकी प्रैक्टिस यहीं पर है, आपका पेपर पैटर्न के हिसाब से प्रैक्टिस यहीं पर है और आपका जो डाउट सॉल्विंग है वो भी यहीं पर है। ये बैचेस आपको लगते बहुत महंगे हैं क्योंकि ये 8000 के आसपास दिखाई देते हैं, बट ये आपको बहुत लेसर प्राइजेस में मिल जाएंगे, फाइव ट्रिपल नाइन। और अगर आप लैंग्वेज जीटी का बैच लेना चाहते हो तो आपको ये फाइव फोर नाइन नाइन रुपीज़ में ही मिल जाएगा, राइट। सो आपको करना कुछ नहीं है, आपको Adda247 की ऐप पर जाना है। आप गूगल सर्च से भी जा सकते हो। जैसे ही आप Adda247 की ऐप पर जाओगे आपको ऑल कोर्सेज दिखाई देगा, आपको ये सिलेक्ट करना है। This is something which is must for you. जैसे ही आप सिलेक्ट करोगे यूजी पीजी एग्जाम्स में जाओगे, यूजी में जाओगे तो यूजी में आपको साइंस कोर्स के लिए देखो, साइंस के लिए जाना है साइंस के लिए जाओ, ह्यूमैनिटीज़ के लिए जाना है ह्यूमैनिटीज़ के लिए जाओ, कॉमर्स के लिए जाना है कॉमर्स के लिए जाओ। जैसे ही आप इसमें जाओगे, लुक एट दिस, आपको लिखा हुआ दिखेगा science batch, humanities batch, commerce batch. ये 16 सितंबर से स्टार्ट है। 300 घंटे की ऑनलाइन क्लासेस, 121 टेस्ट सीरीज, 78 ई बुक्स मिल रही हैं, plus PDF, DPPs, doubt sessions, counselling sessions भी आपको मिलते रहेंगे। अगर आपको ये बैच खरीदना है तो आप कोड यूज़ कर सकते हो वाई फोर एट फोर, ये आपको हेल्प करेगा मैक्सिमम डिस्काउंट दिलाने में। तो आप Y four eight four code use करो, ये अभी तक का सबसे सस्ता चीपेस्ट बैच आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। Y four eight four code use करने पर आपको इतना डिस्काउंट मिल जाता है two five seven rupees, one rupees का, और आपको ये फाइव ट्रिपल नाइन में बैच मिल जाता है।
इसमें दो लैंग्वेजेस, चार डोमेन्स और एक जनरल टेस्ट कंप्लीट मिलेगा उनकी बुक्स और उनके टेस्ट सीरीज के साथ। हाँ, अगर आप चाहते हो कि आपको एक परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाए, जैसे यहाँ पे आपको थर्टी परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है, अगर आप वन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए जाना चाहते हो तो आप अड्डा की ऐप डाउनलोड कर सकते हो और फिर स्टोर से ये बैच ले सकते हो। हाँ, अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपको बैच कैसे परचेज करना है, तो आप क्या कर सकते हो, आप मेरे को मेरी मेल आईडी पर मेल भी कर सकते हो, दैट इज़ रुबैका, स्क्रीनशॉट ले लो, R U B A I K Rubaika dot A G H A Agha at the rate Adda twenty four seven dot com. ठीक है, I help you out to get this batch. Fine. अच्छा, इसके अलावा अगर आप सिर्फ जनरल टेस्ट के लिए जाना चाहते हैं तो आपका सेम प्रोसेस है, आप अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन पे जाइएगा, ऑल कोर्सेज पे जाइएगा। जैसे ही आप ऑल कोर्सेज पे जाओगे, यूजी पीजी एग्जाम्स पे जाना, यूजी पीजी एग्जाम्स पे आपको ये लैंग्वेज ड्यूटी मिल जाएगा। कॉमर्स भी है, ह्यूमैनिटीज़ भी है। लैंग्वेज ड्यूटी के लिए जाओगे, you will get it in lesser prices. ठीक है, फाइव सेवन थ्री फोर दिख रहा है, Y four eight four code use करके आप इसको लेसर प्राइजेस में भी ले सकते हो। ठीक है, तो use the code Y four eight four, apply करो, फाइव फोर नाइन नाइन का ही मिल जाएगा। One percent extra discount on Adda app store, use it, it will be helpful. With this let me end with the session, will meet again. अगर आपका कोई डाउट है तो आप आफ्टर द वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। Thank you, bye bye and take care.